नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल गरुर धर्मार्थ पर किसी भी मंगलवार की रात चुपचाप रख देना यहाँ पर एक लॉंग जीवन के हर कष्टों से मिल जाएगी आपको तुरंत मुक्ती हनुमान जी के आशिरवाद से आपके जीवन में उपाय बताये गए हैं जिनको अगर आप किसी भी मंगलवार के दिन कर ले तो ना केवल आपकी किस्मत आपका साथ देना शुरू कर देती हैं बलकि आपका कोई भी सपना हो वो अवश्य ही पूरा होता है आज की इस वीडियो में हम आपको लॉंग के उन उपायों के बारे में बताने जा रही हैं जिन उपायों को अगर आप सही मुहूर्थ पर सही क्रिया अनुसार कर लेते हैं तो मान के चलिए आपका भाग्य आपका इस तरह के साथ देगा कि आप जिस कार्य को भी अपने जीवन काल में शुरू करेंगे उस कार्य में सफलता प्राप्थ होगी आपका कोई भी सपना होगा वो तो पूरा होगा ही होगा दोस्तों यकीन मानिये आपके जीवन में आपको एक चमतकारी और सकारात्मक बदलाव देखने को मिलेगा दोस्तों अगर आप किसी जोतिश के पास पंडित के पास आस्ट्रोलॉजर के पास जाते हैं और अपनी सम उनको बताते हैं तो वो जो भी आपको उपाय बताएंगे तरीका बताएंगे पहले तो आपका उसमें बहुत ज्यादा खर्चा होगा दूसरी और आपका समय बहुत नश्ट होगा लेकिन आज आप इस वीडियो को लास्ट तक अंत तक बिना भगाय देख लेते हैं और लॉं के चलिए दोस्तों जीवन की समस्त तरहे की समस्याओं से आपको हाथों हाथ मुक्ती मिल जाएगी शायद ये बात आपको ना पता हो दोस्तों माता लक्ष्मी जी भगवान विश्नु जी और भगवान बजरंगबली जी की पूजा पाठ में अगर लॉं का इस्तिमाल ना किया जाए तो इनकी पूजा समपन्न नहीं मानी जाती है अगर कोई व्यक्ती यह चाहता है कि उसकी पूजा हनुमान जी के सामने सिध्ध हो जाए वो जो भी उपाय हनुमान जी के सामने करें उस उपाय का उसको तुरंत लाभ मिल जाए तो उसको हनुमान जी के सामने लॉं के उपाय अवश्य ही करना चाहिए उसको अपनी पूजा में हनुमान जी के सामने लौंग का इस्तिमाल करना ही चाहिए। लौंग हनुमान जी महाराज को बहुत ही ज्यादा प्रिय होती है। अब आप लो। ये बात जरूर सोचेंगे कि आखिर लौंग हनुमान जी महाराज को इतनी प्रिय क्यों है। आपकी जानकारी के लिए दोस्तों लौंग का जो आकार होता है वो हनुमान जी के गधे की तरह होता है। इसलिए हनुमान जी महाराज को लौंग बहुत ही ज्यादा प्रिय है। जोतिश शास्त्र में तंत्र शास्त्र में लौंग के उपाय को सबसे अवल उपाय बताया गया है। कहा जाता है कि लॉंग का उपाय अगर मंगलवार के दिन सही मार्ग पर सही किया अनुसार किया जाए तो यह उपाय खाली जाही नहीं सकता है। शायद यह बात आप लोगों को पता ना हो तो जितना भी तांतरिक होते हैं वो जो भी। तो ना टोटका करते हैं उसमें लॉंग का इस्तमाल से ही करते हैं। जैसे हम आपके वीडियो की शुरुवात नहीं बता चुके हैं। लॉंग का इस्तमाल अगर किसी पूजा में किया जाए तो वो पूजा सिध्ध हो जाती है। और दोस्तों अगर आज के इस छोटे से दिक्कतों से आपको हाथों हाथ मुक्ती मिल जाएगी, हनुमान वो आशिर्वाद और वर्दान आपको मिलेगा। आपको कभी होगी आपका मंगल है, आपका इतना साथ देगा कि आप जिस कार्य को भी शुरू करेंगे उस कार्य में सफल होंगे। इसलिए दोस्तों अगर आप भी चाहते हैं कि हनुमान जी की क्रिपा और आशिर्वाद आपके और आपके परिवार पर सदैव बना रहे हनुमान जी के आशिर्वाद से आप अपने जीवन में बहुत ही उन्नती करें, बहुत ही आगे जाएं। हनुमान जी का वो आशिर्वाद आपको मिले की आपके जीवन में फिर आपको कभी भी दुखदर्द, तकलीफों का सामना ना करना पड़े, तो पूरी सच्ची श्र पर हम लोग करते हैं, तो अवश्य ही इसका लाभ मिलता है, लेकिन उपाय करने से पहले एक बात का ध्यान रखिएगा, लौं के उपाय का लाभ आपको तभी मिलेगा जब आप इस उपाय को सही मुहूर्थ पर करेंगे, इस बात का ध्यान रखिएगा दोस्तों जितने भी हम आपको उपाय बताने जा रही हैं, इन उपायों को करने की एक विधी है और एक मुहूर्थ है, ये हर उपाय को कहीं पर लिख लीजिए, इसको किस मुहूर्थ पर करना इस बात का विशेश करके ध्यान रखिएगा, और अभी तक आपने विडियो लाइक नहीं किया है, वि तामसिक भोजन नहीं कर सकते हैं, तामसिक भोजन का मतलब होता है शराब, मदिरा, गुटका, पान, मसाला, मचली, अंडा ये सब आपको छोड़ना पड़ेगा, मान आपके जीवन में धन आना बंध हो गया हो, धन आने के सारे रास्ते बंध हो गए, आपके जीवन में फि तो बस ये उपाए पाँच मंगलवार कर लीजिए, पाँच मंगलवार का मतलब यह है, दोस्तों की आपको ये पाँच मंगलवार क्रिया अनुसार उपाए करना होगा, सबसे पहले मंगलवार को सूर्यास्त के बाद आपको नहाना धोना है लाल कपड़े पहनने हैं क्योंकि हनुमान जी महाराज को लाल रंग बहुत ही प्रिय होता है अब आपको कुछ चीजें चाहिए होगी जैसे आपको चमेली के तेल का दीपक चाहिए आपको एक शीशी चाहिए चाहे प्लास्टिक की शीशी ले लीजिए चाहे कांच के शीशे ले लीजिए एक लाल कपड़ा लेना होगा शीशे में आपको आधा भरना होगा नमक अब आपको हनुमान जी की प्रतिमा के सामने सूर्यास्त के बाद अपने घर पर बैठना है. सब पहले चमेली के तेल का दीपक जलाए लाल कपड़ा भी चाहिए, लाल कपड़े पर आपने जो लिए. जिसमें आधा नमक भरा है, उसको रखिए अपने हाथ में दो लॉं बार करना है क्योंकि भगवान भोले नाथ हो गए, भगवान हनुमान जी महाराज हो गए, इनकी पूजा में जब भी 1108 इस तरीके के अंक का इस्तिमाल किया जाए, तो उस पूजा का लाभ आपको तुरंत का तुरंत मिल जाता है, अब आपने 20 मंतर का जाप कर लिया, इस दो लॉंग को इस शीशी में रख दीजिए, अब आपको इस लाल कपड़े से इस शीशी को रख करके पोटली बनानी है, पोटली बनाते वक्त धागे का इस्तिमाल किया जाएगा, इसी पोटली को अपनी तिजोरी में अलमारी में जहां भी आप पैसा का लेंदेन करते हैं पैसा, सोना, जेवरात रखते हैं, वहाँ पर रख दीजिए, एक को आपने यह उपाय कर लिया, दूसरे मंगलवार को इस पोटली को निकालिये, शीशी को खोलिये, दो लॉंग हाथ में रखिये, हनुमान जी का वीज मंतर बोलिये और दो लॉंग रख दीजिए, पांच म जीवन में धन आना शुरू हो जाएगा, धन आने के सारे रास्ते खुल जाएंगे, साक्षात हनुमान जी का वो आशिरवाद मिलेगा, जिसके बाद आपके जीवन में आपको धन संबंधित परेशानी हो ही नहीं सकती है, तो दोस्तों इस बात पर कमेंट सेक्शन में तु आपको कभी भी हनस्ता, खेलता, कूटता नहीं देख सकता है, अगर आपके घर की बरकत होती है, उन्नती होती है, तो लोग नजर लगा देते हैं, और जोतिश शास्त्र में एक शब्द लिखा हुआ है, कि नजर तो इतनी खतरनाक होती है, कि वो हरे पेड को भी सुखा दे और अगर आपके घर की बरकत हो रही थी, उन्नती हो रही थी, घर की बरकत रुक गई है, उन्नती रुक गई है, आपके घर पर रोज लड़ाई, जगड़ा, ग्रह कलेश हो रहा है, तीन मंगलवार आपको यह उपाय करना होगा, जो आपको हम बता रहे हैं, और यह उपाय करने के बाद आपके घर की बरकत भी होगी उन्नती होगी और हनुमान जी का आशिरवाद आपके घर को मिल जाएगा कि आपको तीन मंगलवार मतलब सूरियास्त के बाद नहाना है धोना नहाने धोने के बाद लाल कपड़ा पहन लीजिएगा आपको घर के मुख्य दरवाजे से लेकर के घर के हर कोने में एक सरसों के तेल का दीपक जलाना है और एक एक लॉंग डालना है एक एक लॉंग डालने से पहले ओम हनुम्ते नमहया जय बजरंबली जरूर बोल दीजिएगा ती तीसरा उपाय बताने से पहले आपसे निवेदन था कि वीडियो लाइक करना मत भूलिएगा तीसरा उपाय है दोस्तों बंद पड़े बिजनेस को चलाने का महाउपाय अगर आपका बिजनेस पहले चल रहा था अब आपका बिजनेस ठप पड़ गया आप इस चीज को लेकर के बड़ा परिशान है आप चाहते हैं कि आपके बिजनेस चल जाए तो एक महाउपाय हम आपको बताने जा रही हैं देखिए यह उपाय आपको मंगलवार सुभा करना होगा बहुत ध्यान से सुन एक लाल कपड़ा चाहिए आपको ग्यारा लॉंग चाहिए और पांच गोमती चक्र चाहिए किसी भी पूजा घर पर ये आसानी से मिल जाता है अब आपको ये सारी चीजे लेकर के हनुमान जी के मंदिर जाना है पहले हनुमान जी के सामने आपको एक चमेली के तेल का दीपक जलाना है इस लाल कपड़े बिछाईए उस पर ग्यारा रॉंद रखिए पांच गोमती चक्र रखिए इस कपड़े की पोटली बना लीजिए इस पोटली को ईस पोटली को रख दीजिए आप के बिजनेस को जिसकी भी नजर लगी होगी आपके बिजनेस पर जो भी दोशी होगा, जो भी दिक्कत होगी वो खत्म हो जाएगा और आपका बिजनेस बहुत तेजी से चल जाएगा और आपके बिजनेस में चारों दिशाओं से धन आना शुरू हो जाएगा दोस्तों एक बात का ध्यान रखिएगा जिस व्यक्ती का मंगल ग्रह है उसके साथ होता है मान के चलिए वो गलत निर्नय भी लेगा उस गलत से भी उसको फाइदा पहुचेगा और जिस व्यक्ती का मंगल ग्रह उसका साथ नहीं होता है वो कितनी ही महंत कर ले कितना ही परिश पूरा गंगा जल भर दीजिये, आपको दो लॉंग अपने हाथ में लेनी है किसी भी घर के पास वाले पीपल के पेड़ के पास चले जाएं पीपल के पेड़ के पास जाने के बाद सबसे पहले एक लोटा जल चढ़ाए और दो लॉंग को पूर्व दिशा में बहा दीजिए तीन मंगलवार यह उपाय कर लीजिए तीन मंगलवार के बाद मान के चलिए आपका मंगलक्रह आपका साथ देना शुरू कर देगा यदि आप नौकरी के लिए इंटर्व्यू देने जा रहे हैं तो उस दिन स्नान के बाद हनुमान चालीसा का पाठ कर और हनुमान जी की पूजा करके हनुमान जी की कृपा से आपके सभी तरह के भय दूर हो जाएंगे जिन लोगों को जीवन में बार-बार असफलताए जहलनी पड़ रही है वे मंगलवार को हनुमान मंदिर में जाकर रामरक्षा स्त्रोत का पाठ करें मान्यता है कि ऐसा करने से वन की सभी समस्याएं दूर हो जाती है और काम्याभी अपने आप आपकी और दौड लगाने लग जाती है आशा है कि आज की इस प्रस्तुती में बताई गई जानकारी आपको अच्छे से समझ आगई होगी वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक अवश्य कर दें धन्यवाद वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए